जैसे जैसे 2024 नजदीक आ रहा है, वैसे वैसे ही देश भर में सियासी सरगर्मियां तेज होती जा रही हैं। 2024 में जो लोकसभा चुनाव होने जा रहे हैं, उन लोकसभा चुनाव से पहले देश भर में सियासी माहौल काफी गर्म हो चुका है। ऐसे में देखा जा रहा है कि केंद्र की मोदी सरकार को लगातार राजनीतिक दलों के दिग्गज नेता चुनौतियों पर चुनौतियां दे रहे हैं और इसी में नाम शामिल है कांग्रेस के दिग्गज नेता राहुल गांधी का, जो मोदी सरकार के लिए खतरे की घंटी बने हुए हैं। लगातार कई राजनीतिक और सामाजिक मुद्दों को लेकर वह सवाल उठा रहे हैं। क्या ये राहुल गांधी लोकसभा चुनाव में जीत हासिल कर पाएंगे या फिर नहीं? जी हां, आपको बता दें कि अब सर्वे रिपोर्ट सामने आ रहे हैं और इन सर्वे रिपोर्ट्स में तमाम बड़े खुलासे हो रहे हैं। दरअसल आपको बता दें कि राहुल गांधी जो जिस तरह से पीएम पद की दावेदारी के लिए खुद को आगे करते हुए नजर आए, लेकिन इंडिया गठबंधन में पीएम फेस को लेकर अभी भी लगातार विचार विमर्श चल रहा है। राहुल गांधी को पूरी तरीके से साइडलाइन रखने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम लिया गया, लेकिन मीटिंग के बाद देखा गया कि कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी का नाम लेती हुई नजर आई पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी। आखिरकार राहुल गांधी को पीएम फेस के लिए आगे किया जाएगा या फिर नहीं, ये तो वक्त के साथ साथ ही पता चलेगा। लेकिन फिलहाल देखा जाए सर्वे कराए जा रहे हैं और सर्वे रिपोर्ट्स के मुताबिक सामने आ रहा है कि आखिरकार किस लोकसभा सीट से कौन से दिग्गज नेता उतरते हुए नजर आएंगे। अगर बात की जाए वायनाड सीट के बारे में तो वायनाड से सांसद है राहुल गांधी। वायनाड से अगर वह इस बार भी चुनाव लड़ते हैं तो क्या वह जीत हासिल कर पाएंगे या फिर नहीं? अगर यहाँ पर राहुल गांधी को लेकर जिस तरह से मांग उठ रही है अमेठी से उन्हें उतरना चाहिए, तो क्या वह अमेठी से चुनाव जीत पाएंगे या फिर नहीं? मालूम हो कि 2019 में अमेठी से उन्होंने चुनाव लड़ा, लेकिन केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी के सामने वह हार गए। 2004 से लगातार यहां से वह चुनाव जीत रहे थे, लेकिन गांधी परिवार इस गढ़ को हार गया। अब गांधी परिवार के पास बचता है रायबरेली, तो रायबरेली से गांधी परिवार के किस सदस्य को आगे किया जाएगा? एक बार फिर से कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष sonia gandhi या फिर राहुल गांधी या फिर प्रियंका गांधी वाड्रा। खैर ये तो वक्त के साथ साथ पता चलेगा, लेकिन सर्वे रिपोर्ट्स पर जरा रुख कर लेते हैं। सामने आया है जो opinion poll देखने को मिला है 2024 के मुताबिक अगर राहुल गांधी वायनाड सीट से चुनाव लड़ते हैं तो वहां की जनता एक बार फिर से उन्हें लोकसभा भेज सकती है, यानी कि वह जीत हासिल करते हुए नजर आ सकते हैं, एक बार फिर से सांसद बनते हुए देखे जा सकते हैं। अगर 2019 में लोकसभा चुनाव की बात की जाए तो इस सीट पर राहुल गांधी ने चौसठ दशमलव छह प्रतिशत वोट हासिल किए। सीपीआई के प्रत्याशी पीपी सुनीर को इन्होंने हराया था और देखा गया कि राहुल गांधी किस तरह से जीत हासिल करते हुए नजर आए। लेकिन बात अगर अमेठी की की जाए तो अमेठी में पचपन हजार एक 120 वोटों से स्मृति ईरानी ने 2019 में इन्हें हरा दिया। 2024 की बात की जाए तो opinion poll के मुताबिक स्मृति ईरानी का नाम सामने आता है, यानी कि कुल मिलाकर देखा जाए तो राहुल गांधी एक बार फिर से वायनाड से सांसद बनते हुए देखे जा सकते हैं, लेकिन अमेठी से नहीं। इस पर आपकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया है, कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। फिलहाल के लिए हम चलते हैं, तब तक के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS.